नमस्कार, स्वागत है आप सभी का लक्ष्य के top ten daily current affairs series में। आज 25 जून है और आज भी हम रोज़ की तरह ही 10 सबसे महत्वपूर्ण प्रश्नों पर चर्चा करेंगे। इससे पहले हम प्रश्नों पर चले, आज देख लेते हैं कि आज की शुरुआत के लिए हमारे लिए मोटिवेशन कोट क्या है। तो स्वामी विवेकानंद से संबंधित है, उठो जागो और तब तक मत रुको जब तक तुम्हें लक्ष्य की प्राप्ति ना हो जाए, ये स्वामी विवेकानंद ने कहा था। और इसका एक सार यह निकलता है कि आप तब तक अपने प्रयास में लगे रहें, अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के प्रयास में लगे रहें जब तक वह आपको मिल ना जाए। हो सकता है कि अगला प्रयास करते ही आपको आपका लक्ष्य प्राप्त हो जाए, तो इसीलिए अपने प्रयास में तब तक लगे रहो जब तक कि आप अपने लक्ष्य तक ना पहुँच जाओ। तो चलते हैं कल के वीडियो के अंदर पूछे गए प्रश्न पर। तो कल के वीडियो के अंदर पूछा गया प्रश्न था कि हिंद प्रशांत स्थिरता के लिए भारत ने किन दो देशों के साथ एक त्रिपक्षीय लॉन्च किया है? तो अमेरिका, ब्राज़ील, जापान, दक्षिण कोरिया, इटली, जापान या ऑस्ट्रेलिया, जापान। तो इसका उत्तर होगा इटली, जापान। जिन लोगों ने भी इसका आंसर इटली, जापान दिया है वह बिल्कुल सही है। तो आज का हमारा पहला प्रश्न है कि हाल ही में सुर्खियों में रहा ग्रेट बैरियर रीफ किस देश में है? तो भारत, चीन, न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया। तो इसका उत्तर होगा ऑस्ट्रेलिया। हाल ही में यूनेस्को की एक समिति ने ऑस्ट्रेलिया की ग्रेट बैरियर रीफ को ऐसी विश्व धरोहर की सूची में रखने की सिफारिश की है जिन पर खतरा मंडरा रहा है। और संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक, वैज्ञानिक और सांस्कृतिक संगठन यानी कि United Nation Educational Scientific and Culture Organisation द्वारा गठित विश्व धरोहर समिति ने इस सिलसिले में एक रिपोर्ट का मसौदा भी जारी किया है। यूनेस्को द्वारा गठित विश्व धरोहर समिति के मुताबिक ऑस्ट्रेलिया ने दुनिया की सबसे बड़ी प्रवाल भित्ति प्रणाली को जलवायु परिवर्तन के असर से बचाने के लिए कोई पर्याप्त उपाय नहीं किए हैं। इसके साथ ही अगर देखा जाए तो समिति ने अपने मसौदे में कहा है कि ग्रेट बैरियर रीफ को बचाने हेतु रीफ 2050 नामक एक योजना की शुरुआत की गई थी, किंतु यह अपने उद्देश्यों में सफल नहीं हो पाई है। और इसके साथ ही रिपोर्ट के मसौदे में ये कहा गया है कि ग्रेट बैरियर रीफ की मूंगा चट्टानों को पिछले कुछ वर्षों में काफ़ी क्षति पहुँची है। हालाँकि यूनेस्को द्वारा गठित विश्व धरोहर समिति की रिपोर्ट के रिपोर्ट की ऑस्ट्रेलिया ने आलोचना भी की है। ऑस्ट्रेलिया सरकार का कहना है कि ग्रेट बैरियर रीफ का बेहतरीन ढंग से प्रबंधन हो रहा है। इसी प्रकार यूनेस्को को देखा जाए तो यूनेस्को का पूरा नाम संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक, वैज्ञानिक और सांस्कृतिक संगठन है। तो वहीं अगर देखें तो यह संयुक्त राष्ट्र की एक विशेष एजेंसी है जो शिक्षा, विज्ञान और संस्कृति में अंतर्राष्ट्रीय सहयोग के माध्यम से शांति निर्माण के लिए प्रयासरत है। इसकी स्थापना 16 नवंबर 1945 को हुई थी तथा इसका मुख्यालय पेरिस में स्थित है। ग्रेट बैरियर रीफ के बारे में देखें तो ऑस्ट्रेलिया के पूर्वी तट पर स्थित ग्रेट बैरियर रीफ दुनिया की सबसे बड़ी प्रवाल भित्ति है। यहाँ काफ़ी अधिक समुद्री जैव विविधता पाई जाती है। ग्रेट बैरियर रीफ को वर्ष उन्नीस में विश्व विरासत स्थल घोषित किया गया था। कोरल रीफ या प्रवाल भित्ति क्या होती है? तो प्रवाल भित्ति या कोरल रीफ को प्रवाल भित्तियाँ या मूंगे की चट्टान के नाम से भी जाना जाता है। ये समुद्र के भीतर स्थित चट्टान है जो प्रवालों द्वारा छोड़े गए कैल्शियम कार्बोनेट से निर्मित होता है। इसके अलावा देखें तो कोरल रीफ प्राय उष्णकटिबंधीय या उपोष्ण कटिबंधीय समुद्रों में मिलती है, जहाँ तापमान 20 से 30 डिग्री सेल्सियस रहता है। ये सेल भित्तियाँ समुद्र तट से थोड़ी दूर हटकर पाई जाती हैं, जिससे इनके बीच छिछले लैगून बन जाते हैं। कोरल या प्रवाल उथले सागर में पाए जाते हैं और इनके विकास के लिए स्वच्छ एवं अवसाद रहित जल आवश्यक है, क्योंकि अवसादों के कारण प्रवालों का मुख बंद हो जाता है और वे मर जाते हैं। प्रवाल या कोरल्स फोटोसिंथेसिस शैवाल के साथ पारंपरिक रूप से साथ रहते हैं, जिसे जूजैंथेला कहा जाता है। इसके साथ ही देखा जाए तो कोरल प्रवाल भित्तियों के लिए एक मजबूत कैल्शियम कार्बोनेट संरचना बनाते हैं और जूजैंथला के लिए सुरक्षा और एक घर प्रदान करते हैं। इसके बदले में जूजैंथला मूंगा को पोषक तत्व प्रदान करते हैं। वहीं देखा जाए तो ये ऑस्ट्रेलिया का मानचित्र है। ऑस्ट्रेलिया के पूर्वी तट के किनारे यानी कि इस एरिया में आप देख सकते हैं ग्रेट बैरियर रीफ की पूरी एक श्रृंखला पाई जाती है। इसके साथ ही इस चित्र में आप देख सकते हैं कि समुद्र के नीचे जो मूंगा चट्टानें होती हैं या कोरल रीफ्स होते हैं वो कुछ इस तरीके से दिखाई देते हैं। ये मेनली जूजेंथला शैवाल हैं जो रंगीन इसको रंग प्रदान करते हैं। तो इसी के साथ ही चलते हैं आज के अपने दूसरे प्रश्न पर कि हाल ही में डब्ल्यू एच ओ ने किस देश को इबोला मुक्त घोषित किया है? इथियोपिया, कोंगो गणराज्य, गिनी गणराज्य या केन्या? तो इसका आंसर होगा केन, गिनी गणराज्य। गिनी गणराज्य इसका उत्तर होगा। हाल ही में विश्व स्वास्थ्य संगठन ने पश्चिमी अफ्रीका में स्थित देश गिनी गणराज्य में इसी वर्ष फरवरी में फैले इबोला प्रकोप को समाप्ति की घोषणा की है। इबोला वायरस रोग के बारे में देखें तो इबोला वायरस डिजीज़ या रोग या इसे इबोला हेमोरेजिक फीवर या रक्त स्रावी बुखार के नाम से भी जाना जाता है। यह मनुष्यों के लिए एक दुर्लभ किंतु गंभीर जानलेवा बीमारी है। यह वायरस जानवरों में मनुष्यों में जानवरों से मनुष्यों में स्थानांतरित हुआ है तथा मनुष्यों में एक दूसरे से संक्रमण के द्वारा ये फैला है। इसके अलावा अगर देखा जाए तो ऐसा माना जाता है कि यह फ्रूट बैट टेरोपोडी टेरी टेरोपोडिडी परिवार से संबंधित है, जो कि इबोला वायरस के प्राकृतिक संवाहक है। यह वायरस संक्रमित जानवरों जैसे फ्रूट बैट, चिंपैंजी, गोरिल्ला, बंदर, जंगली हिरण और शाही आदि के मृत शरीर, रक्त, शारीरिक तरल के स्राव आदि के संपर्क में आने के कारण मनुष्यों में फैलता है। वायरस परिवार फिलोवायरिडी या फिलोवायरस में तीन प्रजातियाँ पाई जाती हैं, क्यूब वायरस, मार्ग वायरस, मारबर्ग वायरस या इबोला वायरस एवं Ebola virus. Genus Ebola virus के भीतर भी छह प्रकार की प्रजातियों की पहचान की गई है, Zaire, Bundibugyo, Sudan, Tai forest, Reston और बोम्बली। इसके अलावा इबोला वायरस के इतिहास पर दृष्टि डालें तो इबोला वायरस एक बेहद गंभीर बीमारी है, जिसका इलाज ना होने पर यह जानलेवा भी हो सकती है। इबोला वायरस सर्वप्रथम 1976 में सामने आया था। इसका मामला नज़ारा दक्षिणी सूडान में में तथा दूसरा मामला यम्बुको और Democratic Republic of of Congo में पाया गया था। विश्व स्वास्थ्य संगठन के विषय में देखें तो विश्व स्वास्थ्य संगठन संयुक्त राष्ट्र संघ की विशेष एजेंसी है, जिसकी स्थापना 1948 में हुई थी। विश्व स्वास्थ्य संगठन का मुख्यालय जिनेवा, स्विट्जरलैंड में स्थित है। आमतौर पर विश्व स्वास्थ्य संगठन अपने सदस्य राष्ट्रों के स्वास्थ्य मंत्रालयों के सहयोग से कार्य करता है। भारत 12 जनवरी 1948 को विश्व स्वास्थ्य संगठन का पक्षकार, पक्षधर देश बना था या उसका सदस्य देश बना था। कोविड 19 महामारी के निदान में भी भारत तथा विश्व स्वास्थ्य संगठन सहयोगी के रूप में कार्य कर रहे हैं। तो इसी के साथ ही चलते हैं अपने अगले प्रश्न पर कि हाल ही में सुर्खियों में रहा हबल टेलीस्कोप किस अंतरिक्ष एजेंसी से संबंधित है? ISRO, European space agency, space X या नासा? तो इसका उत्तर होगा नासा। हाल ही में नासा ने बताया कि हबल स्पेस टेलीस्कोप के एक पेलोड कंप्यूटर में खराबी आ गई है। इस पेलोड कंप्यूटर में खराबी आने से हबल स्पेस टेलीस्कोप ने पिछले कुछ दिनों से काम करना बंद कर दिया है, क्योंकि इसी पेलोड कंप्यूटर से हबल स्पेस टेलीस्कोप के विज्ञान से जुड़े उपकरणों को नियंत्रित किया जाता था। हबल स्पेस टेलीस्कोप को देखें तो यह टेलीस्कोप संयुक्त राज्य अमेरिका की है, जिसे अंतरिक्ष में पृथ्वी की निम्न भूकक्षा में सन उन्नीस सौ निन्यानबे में स्थापित किया गया था। इसका निर्माण अमेरिकी स्पेस एजेंसी नासा ने यूरोपियन स्पेस एजेंसी के सहयोग से किया था। इसी के साथ ही देखें तो भारत और कुछ विश्व के कुछ अन्य प्रमुख टेलीस्कोप जैसे देवस्थल टेलीस ऑप्टिकल टेलीस्कोप, आर्यभट्ट प्रक्षेपण विज्ञान शोध संस्थान ने देवस्थल ऑप्टिकल टेलीस्कोप को सन 2016 में उत्तराखंड के देवस्थल में स्थापित किया था। इसके साथ ही अगर देखें तो हम पाते हैं कि यह 3.6 मीटर व्यास वाली ऑप्टिकल टेलीस्कोप है। ब्रह्मांड के रहस्य को जानने हेतु इसे भारत बेल्जियम के संयुक्त प्रयास द्वारा स्थापित किया गया था। गौरतलब है कि आर्यभट्ट प्रक्षेपण विज्ञान शोध संस्थान भारत सरकार के विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग के अंतर्गत आता है। इसके अतिरिक्त फास्ट टेलीस्कोप, फास्ट का पूरा नाम five hundred metre aperture spherical telescope है। इस टेलीस्कोप को चीन और के दक्षिण पश्चिम में स्थित गुइझोउ प्रांत में स्थापित किया गया है। इस टेलीस्कोप से में 500 मीटर व्यास वाला एपर्चर है, अतः इसके, इसी के कारण इसे दुनिया की सबसे बड़ी टेलीस्कोप कहा जाता है। इसकी स्थापना चीन ने सन 2011 में की थी। इसके अतिरिक्त देखा जाए तो जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप यह भविष्य की टेलीस्कोप है जिसे वर्ष 2021 तक अंतरिक्ष में स्थापित किए जाना है, इसके 2021 के अंत तक। इसके अलावा देखा जाए तो इस टेलीस्कोप के निर्माण में तीन अंतरिक्ष एजेंसियाँ संलग्न हैं, नासा, यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी और कनाडियन अंतरिक्ष एजेंसी। यह टेलीस्कोप विश्व की सर्वाधिक उन्नत अंतरिक्ष टेलीस्कोप होगी। जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप अवरक्त प्रकाश पर आधारित तकनीक पर कार्य करेगी। ग्रोथ इंडिया टेलीस्कोप, यह टेलीस्कोप भारत के हनले यानी कि लद्दाख में स्थित भारतीय खगोलीय वेधशाला में स्थापित की गई है। ग्रोथ इंडिया टेलीस्कोप कई देशों यानी USA, Germany, Israel, Japan, United Kingdom आदि की संयुक्त पहल ग्रोथ का हिस्सा है, यानी global relay of observatories watching transit happen का हिस्सा है। ग्रोथ पहल के तीन मुख्य प्रमुख लक्ष्य हैं: बाइनरी न्यूट्रॉन के विलय की पहचान करना, सुपरनोवा विस्फोट का अध्ययन करना और क्षुद्र ग्रहों का अध्ययन करना। इसी के साथ ही अगर चलते हैं वीडियो के अगले और एक और महत्वपूर्ण प्रश्न पर कि हाल ही में सुर्खियों में रहा येलो गोल्ड 48 किस्म है किसकी, गेहूँ की, धान की, तरबूज की या आम की? तो इसका उत्तर होगा तरबूज की। जर्मन एग्रोकेमिकल्स कंपनी बायर ने सेमिनिस ब्रांड के तहत भारत में येलो गोल्ड 48 नामक पीले तरबूज को व्यावसायिक रूप से पेश किया है। बायर के वैश्विक अनुसंधान और विकास प्रयासों के तहत पीले तरबूज को बेहतर जर्म प्लाज्मा से विकसित किया गया। पीले तरबूज की किस्म को दो साल के स्थानीय परीक्षणों के बाद भारत में व्यावसायिक रूप से पेश किया गया है। येलो गोल्ड 48 ने उपज क्षमता, बेहतर रोग और कीट सहिष्णुता और उच्च रिटर्न में वृद्धि की है, जो तरबूज उत्पादकों को लाभान्वित कर सकता है। इसके अतिरिक्त देखा जाए तो येलो गोल्ड 48 की किस्म अक्टूबर से फरवरी के दौरान खेती के लिए सबसे उपयुक्त है। इसकी कटाई अप्रैल में की जा सकती है, जिसके बाद यह जुलाई के मध्य तक बाजार में उपलब्ध होगा। येलो 48 येलो गोल्ड 48 का महत्व क्या होगा कि इससे उच्च उपज, आय क्षमता है आय क्षमता है, जो तरबूज उत्पादकों को नई श्रेणियों में विविधता लाने के लिए सशक्त बनाएगी। इसके साथ ही यह विदेशी फलों की बढ़ती मांग में भी मदद करेगा। इसका छिलका गहरे हरे रंग का होता है, जिसमें हल्की धारियाँ और नारंगी पीले रंग का आंतरिक भाग होता है। यह फल का औसत वजन दो दशमलव पाँच से तीन किलो तक होता है। इस चित्र में आप देख सकते हैं कि यह येलो गोल्ड 48 तरबूज की एक किस्म है। चलते हैं वीडियो के अगले और एक और महत्वपूर्ण प्रश्न पर कि हाँ, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस कब मनाया जाता है? 22 जून, 23 जून या 17 जून या 21 जून? तो इसका उत्तर होगा 23 जून को। तो 23 जून उन्नीस सौ चौरानवे को अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति की स्थापना पेरिस में की गई थी, इसीलिए 23 जून को अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस पहली बार उन्नीस सौ अड़तालीस को मनाया गया था। 1948 में कुल नौ देशों ने अपने अपने देशों से देशों में एक दिन को इस दिन को मनाया था। लेकिन आज समय के साथ ओलंपियनों ने जिस ऊर्जा और सकारात्मकता के साथ दुनिया भर में लाखों लोगों को प्रेरित किया है, इसके चलते यह उत्सव अब वैश्विक बन गया है। उम्र, लिंग आदि के आधार पर किसी भी प्रकार के भेदभाव के बावजूद दुनिया भर में अंतर दुनिया भर में राष्ट्रीय ओलंपिक समितियां इस दिन रचनात्मक कार्यक्रम आयोजित करती हैं, जो तीन स्तंभों मूव, लर्न एंड डिस्कवर पर आधारित होती हैं। इसके अलावा देखा जाए तो 2020 में ग्रीष्मकालीन ओलंपिक पर चर्चा की जाए तो 2020 ग्रीष्मकालीन ओलंपिक मूल रूप से जुलाई 2020 में आयोजित किए जाने की योजना थी, लेकिन कोविड नाइन्टीन महामारी के कारण इसे स्थगित कर दिया गया था। यह दूसरी बार है जब जापान ओलंपिक की मेज़बानी कर रहा है। इससे पहले जापान ने उन्नीस में ओलंपिक की मेज़बानी की थी। 2020 में ओलंपिक में पेश किए जाने वाले नए खेल B M X three into three basketball और मेडिसन साइकिलिंग है। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति की बात करें तो यह ग्रीष्मकालीन और शीतकालीन ओलंपिक खेलों का आयोजन कर, करता है। यह एक गैर सरकारी खेल संगठन है जिसका मुख्यालय स्विट्जरलैंड के लॉसेन में है। इसकी स्थापना पियरे डी कुबर्टीन और डिमेट्रियोस विकेल्सन द्वारा तेईस तेईस जून उन अट्ठारह सौ चौरानवे को की गई थी। इसके अतिरिक्त देखा जाए तो भारत का कौन सा राज्य एकमात्र राज्य बना जहां मगरमच्छों की तीनों प्रजातियां पाई जाती हैं? बिहार, ओडिशा, आंध्र प्रदेश या उत्तर प्रदेश? तो इसका उत्तर होगा ओडिशा। ओडिशा मगरमच्छों की तीनों प्रजातियों वाला भारत का एकमात्र राज्य बन गया है। ओडिशा राज्य में तीन प्रजातियां पाई जाती हैं। महानदी के में सतकोसिया में मीठे पानी के घड़ियाल, भीतरकनिका राष्ट्रीय उद्यान उद्यान में मगरमच्छ, खारे पानी के मगरमच्छ। तो 1975 में इसकी नदियों में आने के बाद पहली बार ओडिशा में घड़ियाल एक गंभीर रूप से लुप्तप्राय का या प्राकृतिक घोंसला देखा गया था। ओडिशा में घड़ियाल की बात करें तो यह मूल घड़ियाल जो ओडिशा में पेश किए गए थे अब मर चुके हैं। इसके अतिरिक्त देखा जाए तो इनकी संख्या में स्वाभाविक रूप से बढ़ने के लिए 40 वर्षों तक प्रतीक्षा करने के बाद ओडिशा ने महानदी में पिछले तीन वर्षों में तेरह और घड़ियाल पेश किए हैं, लेकिन अब केवल आठ ही जीवित हैं। घड़ियाल, जिसे गोवियल या मछली खाने वाले मगरमच्छ के रूप में भी जाना जाता है, गोविया लीडे परिवार के मगरमच्छ हैं। वे सभी जीवित मगरमच्छों में सबसे लंबे समय तक रहने वाले मगरमच्छों में से एक हैं। उन्हें वर्ष 2007 में आईयूसीएन रेड लिस्ट में गंभीर रूप से संकटग्रस्त के रूप में सूचीबद्ध किया गया है। इसके अतिरिक्त चलते हैं वीडियो के अगले और अपने महत्वपूर्ण प्रश्न पर कि भारत के किस राज्य ने दुनिया का पहला जेनेटिकली मॉडिफाइड रबड़ लगाया है? असम, अरुणाचल प्रदेश, कर्नाटक या छत्तीसगढ़? तो इसका उत्तर होगा असम। रबड़ बोर्ड ने असम राज्य में दुनिया के पहले जेनेटिकली मॉडिफाइड रबड़ का फील्ड ट्रायल शुरू किया है। इस, इस जेनेटिकली मॉडिफाइड रबड़ को पुथुपल्ली कोट्टायम में रबड़ भारतीय रबड़ अनुसंधान संस्थान में जैव प्रौद्योगिकी प्रयोगशाला में विकसित किया गया था। इसे गुवाहाटी में रबड़ बोर्ड के सरुतारी अनुसंधान फॉर्म में लगाया गया था। केरल सरकार द्वारा पर्यावरण पर इसके प्रतिकूल प्रभाव के कारण इसकी अनुमति देने से इनकार करने के एक दशक बाद रबड़ बोर्ड ने असम में जेनेटिकली मॉडिफाइड रबड़ का फील्ड परीक्षण शुरू किया है। इसी के साथ ही देखें तो जीएम रबड़ दूसरी अनुवांशिक रूप से संशोधित फसल है, जिसके लिए बीटी कॉटन के बाद फील्ड ट्रायल शुरू हो गया है। जेनेटिक इंजीनियरिंग एस्पायरेशनल कमेटी ने 2010 में कोट्टायम के चेचकल्लम थोम्बीकंडम में जीएम रबड़ के फील्ड परीक्षण शुरू करने की अनुमति दी थी। जीएम रबड़ का महत्व, जीएम रबड़ प्रतिकूल जलवायु परिस्थितियों को झेलने की क्षमता रखता है। इससे भारत में रबड़ उत्पादन को बड़ा बढ़ावा मिलेगा। ट्रायल खत्म होने के बाद इससे किसानों को काफ़ी फायदा होगा। यह फसल कम नमी या सूखे, कम और उच्च तापमान के साथ साथ उच्च प्रकाश तीव्रता के लिए भी प्रतिरोधी है। यह रबड़ की परिपक्वता अवधि को भी कम कर देगा। भारत का विश्व उत्पादन में चौथा स्थान है, परंतु घरेलू खपत अधिक होने के कारण यह रबड़ का आयात करता है। रबड़ का आदिम स्थान अमेरिका है, यानी कि रबड़ जो प्राकृतिक रूप से जहाँ पे उत्पत्ति हुई तो वो अमेरिका में हुई थी। तो इसी के साथ ही चलते हैं वीडियो के अगले और एक और महत्वपूर्ण प्रश्न पर कि किस संगठन द्वारा ग्रीन हाइड्रोजन शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया? यूनाइटेड नेशन, डब्ल्यू एच ओ, ब्रिक्स या इनमें से कोई नहीं। तो इसका उत्तर होगा ब्रिक्स। भारत की सबसे बड़ी ऊर्जा एकीकृत कंपनी एनटीपीसी लिमिटेड ने दो दिवसीय ब्रिक्स ग्रीन हाइड्रोजन शिखर सम्मेलन की मेजबानी की। ग्रीन हाइड्रोजन वर्तमान समय में सबसे लोकप्रिय और मांग वाले क्षेत्रों में से एक है और इसे ऊर्जा का अगला वाहक माना जाता है। इस ऑनलाइन कार्यक्रम में ब्राज़ील, रूस, भारत, चीन, दक्षिण अफ्रीका देशों के विशेषज्ञों ने भाग लिया है। ब्रिक्स देशों ने हरित हाइड्रोजन के क्षेत्र में अपने देशों के विषय और नवीनतम विकास पर अपने विचार साझा किए हैं। इसी के साथ ही अगला प्रश्न है कि कौन सा केंद्रीय मंत्रालय जान है तो जहान है कोविड टीकाकरण जागरूकता अभियान शुरू करने जा रहा है? अल्पसंख्यक मामले मंत्रालय, स्वास्थ्य मंत्रालय, वित्त मंत्रालय इनमें से कोई नहीं। तो इसका उत्तर होगा अल्पसंख्यक मामले के मंत्रालय। अल्पसंख्यक मामलों का मंत्रालय देश में कोविड टीकाकरण अभियान के खिलाफ अफवाहों पर अंकुश लगाने के लिए ग्रामीण और दूरदराज के इलाकों में जागरूकता अभियान जान है तो जहान है शुरू करने जा रहा है। यह अभियान अल्पसंख्यक मामलों के मंत्रालय द्वारा विभिन्न सामाजिक शैक्षणिक संगठनों और सरकारी संगठनों और महिला एवं महिला स्वयं सहायता समूहों के साथ शुरू किया जाएगा। अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस देश ने एक हवाई उच्च शक्ति वाले लेज़र का परीक्षण किया जो ड्रोन को मार गिरा सकता है? जॉर्डन, इजराइल, ईरान या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा इजराइल। इजराइल ने एक हवाई उच्च शक्ति वाले लेज़र का सफलतापूर्वक परीक्षण किया जो ड्रोन को हवा में मार सकता है। इस लेज़र को एक नागरिक विमान पर रखा गया था और इसने भूमध्य सागर के ऊपर हाल ही में एक परीक्षण में कई ड्रोन को सफलतापूर्वक मार गिराया है। इसराइल के पास इससे पहले ही एक अत्याधुनिक वायु रक्षा प्रणाली है, जिसे हाल ही में 11 दिवसीय युद्ध के दौरान गाजा में दागे गए हजारों रॉकेट के खिलाफ 90 प्रतिशत अवरोधन दर देखी गई थी। तो इसी के साथ ही चलते हैं आज के वीडियो के अंत में पूछे जाने वाले प्रश्न पर कि पहला अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस कब मनाया गया था? 21 जून 2014, 21 जून 2015, 21 जून 2016 या 21 जून 2018। तो इस प्रश्न का उत्तर सभी लोग कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी हो, आपके लिए सहायक सिद्ध हो, तो उसके लिए लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। जय हिंद।